नमस्ते दोस्तों, हमारे बुडे बुजुर्ग कहते थे कि रिष्टेदारी, संबंद या फिर रिलेशन हरदम बराबरी की लोगों से रखना चाहिए, हमसे ज़्यादा उचे लोगों से नहीं रखना चाहिए, जो कि हमसे तीन गुना बड़े है, तीन गुना हमारे उनके बी जगा नहीं मिलने के वज़े से, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट का प्लॉटिंग का शिकार होते हैं, जिनका मुंबई में बहुत ही बड़ा एक टावर में ऑफिस रहता है, उनका बड़ा ताम जहम रहता है, तो दस-पंदर लोग का स्टाफ रहता है, पिकप डॉप फैस प्लॉटिंग के साथ साथ कई लोगों ने बड़ी-बड़ी मार्केटिंग कर रखी है, होडिंस है, तो वो उनसे आप एक एकर का प्लॉट लेंगे, या फिर आदा एकर का प्लॉट लेंगे, और उनके प्रोजेक्ट रहते हैं, सो एकर के, तो उस बड़े ताम जहम के सामन आप बहुत ही बॉन हैं, बहुत ही छोटे हैं और होता ये है कि अगर आप उनसे जब प्रापरिटी परचिस करते हैं तब तक तो बहुत मिठे मिठे बोलते हैं लेकिन बाद में लेने के बाद amenity देते टाइम, चाए हो लाइट हो और कंपाउंड देते देते 3-3-6 मेने बिद गए प्लाश्ट में उन्होंने अपनी प्लोविजन खुद करा ली तो कहने का मतलब है 10-15 एकर 12 जो भी लोकल के डेवलोपर्स है जो छोटे मोटे डेवलोपर्स है उनके आप उनसे आप जाके उनके उपर हभी हो सकते हो आप उन उनका जो स्टाफ है उनका जो मैनेजमेंट है वो आपकी सबसे कई बढ़ा है तो इसलिए हर दम छोटे आदमी से हो सके तो लोकल के आदमी से प्लोट लीजे प्लोपर वेरिफिक्शन करिए क्योंकि लोकल का आदमी जो कमिन्मेंट किया है वो आपको फसाएगा नहीं समय पर देगा आज मैं आपको दिखाऊँगा एक छोटी से प्लोटिंग जो कि 15 से 20 एकर में थी जिसमें 14 गुंठे का प्लोट है 14,000 स्क्वेर फिट का अगरिकल चाफ फार्म लैंड प्लोट है और जिसकी प्लाइज दो लाख पर गुंठा निगोशेबल तो प्लोट देखते यह देखिए इस प्लोटिंग का यह अप्लोच रोड है मतलब लोगों को प्रमेंड मेंड के हिसाब से लोग इन्हें रोड दिया है इलेक्टिसिटी दी है ऐसा नहीं है कि मिल जाएगी मिल जाएगी करके सालो निकाल देते हैं और फिर बाद में जाओ तो यह उसको उसकी तरब टहला रहा है वह उसकी तरब टहला रहा है यह देखिए प्रॉपर थ्री पेज कनेक्शन इलेक्टिसिटी है अप्रोच रोड है और यह प्लोट को गैबिन वाल बनाके मतलब एक साथ से आट पूट की वाल कंपॉंड कर रखी है और यह इस प्लोट का एक्सेस है जो क प्लोट के उस तरब खेती होती है चावल की खेती मतलब यह उनके लिए अच्छा है इनको प्लोटिंग में चाहिए लेकिंडिपेंडेंट चाहिए क्योंकि यह कॉर्लर प्लोट है इसके बाद फार्मर की काफी सारी खेती है चावल की खेती लगाई हुए है प्लोट में यह बड़े-बड़े जंगली पेड़ है और प्लोट ही यह मिट्टी वाला है चामुन का पेड प्लोट में है कि बाकि यह सब साक के पेड़ा है एक साइड से मतलब जो ओपन स्पेस है यह पूरी फार्मर की खेती है इस साइड से जमिन से ग्राउंड लेवल से साथ से आट फूल फूट वाल कंपोने नहीं कर रखता है कि बारिस के वाज़े से हम लोग घूम घूम के देख रहे हैं कि कई पत्थर वाली जह भी तो नहीं है कई पत्थर तो नहीं है कि यहां पर जरू कुछ पत्तर दंप किये हुए है यह जो सीमेंड का पोल दिख रहा है आपको यहां तक इसकी बाउंडरी है और यह यहां पर जो खोदा हुआ है यहां पर आपका कंपाउंड आएगा जो ओनर करके देंगे इस मोरी से उपर से आने वाला पानी इदर से बाहर जाएगा नीचे बैके चला जाएगा और यहां फिर अभी हम रोड के आता है यह कुछ और प्लॉट है जो बिग चुके है और यह सामने रेड़ी फर्मों से जमीन से रोड की लेवल से यह प्लॉट नीचा है उतार में है इससे बारिश का पानी रुक्ट चुकता नहीं ठहरता नहीं पानी बहे जाता है अब बात करेंगे इसके रेटोर लोकेशन के बारे में हुआ मुंबाई से डेड़ घंटे की दूरी पर पैडली करके विलेज है पैडली विलेज एक मार्केट है जिए फोपली-पाली में रोड पे आता है उस मार्केड से तीन किलोंीटर के दूरी पर यह प्लॉटिं मुंघ का है लोकल की झाल झाल